Salman Khan की फिल्म Bajrangi Bhaijaan में छोटी बच्ची मुन्नी का किरदार निभाकर दर्शकों को मोह लेने वाली Harshaali Malhotra ने ये तस्वीरें शेयर की हैं। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि उनके हाथ में एक अवार्ड है जिस पर बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिमा बनी हुई है। दरअसल Harshaali Malhotra को महाराष्ट्र सरकार की तरफ से प्रतिष्ठित भारत रत्न डॉक्टर Ambedkar Award से सम्मानित किया गया है। ये अवार्ड हर्षाली को महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने दिया। इसकी जानकारी हर्षाली ने अपने सोशल मीडिया से दी। हर्षाली ने उस खत को भी शेयर किया है जिसमें उन्हें अवार्ड के बारे में इन्फॉर्म किया गया था। उसमें लिखा है, आगामी तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर भारत के संविधान के प्रमुख वास्तुकार डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की स्मृति में बारहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार दो हज़ार बाईस समारोह का आयोजन किया जा रहा है। आपने bajrangi bhaijaan में जबरदस्त काम किया। इसके अलावा आपने टीवी और फिल्मों के जरिए भी अच्छा अभिनय किया है। भारतीय सिनेमा के क्षेत्र में आपका योगदान बहुत महत्वपूर्ण है और प्रशंसनीय है। इसलिए हमारी जूरी कमेटी ने बारहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार दो हज़ार बाईस के लिए आपके नाम को फाइनल किया है। हर्षाली ने यह अवार्ड अभिनेता Salman Khan और फिल्म bajrangi bhaijaan की टीम को डेडिकेट किया है। उन्होंने तस्वीरें शेयर कर लिखा, बाबा साहब डॉक्टर भारत रत्न अंबेडकर अवार्ड पाकर गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ। यह अवार्ड Salman Khan, कबीर खान, मुकेश छाबड़ा अंकल को डेडिकेट करती हूँ जिन्होंने मुझ पर विश्वास किया। साथ ही पूरी bajrangi bhaijaan टीम को भी धन्यवाद। सोशल मीडिया पर हर्षाली की ये तस्वीरें काफी वायरल हो रही हैं। हर्षाली के पोस्ट पर सभी उन्हें बधाई दे रहे हैं और साथ ही फैंस ये भी पूछ रहे हैं कि वो कब फिल्मों में वापसी करेंगी। फैंस उन्हें फिर एक बार फिल्मों में देखना चाहते हैं, लेकिन खुद हर्षाली भी एक्ट्रेस बनने की चाह रखती हैं और एक इंटरव्यू में उनके मुताबिक वो पहले पढ़ाई करना चाहती हैं और उसके बाद वो फिल्मों में काम करेंगी। हर्षाली से पहले best child artist screen award, Zee cine award भी जीत चुकी हैं। हर्षाली ने फिल्म में एक भी डायलॉग नहीं बोला था, लेकिन उन्होंने अपनी मासूमियत, मुस्कुराहट और बिना बोले ही अपनी अदाकारी से लोगों का दिल जीत लिया था। पिछले साल भारत रत्न डॉक्टर Ambedkar Award से अभिनेत्री ऋचा चड्ढा को नवाजा गया था। उस समय उन्होंने भी ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर की थी। Bureau report, the News Beak.